नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पर दोस्तों आज हम जानने वाले हैं माता तोसी को किस दिन कब और कैसे लगाना चाहिए क्या करना शृभ होता है क्या करना अशुभ होता है अगर आप ये सारी बाते जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंग तक जरूर देखे अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और कमेंट में जय तुलसी माता जरूर लिखे तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं घर की इस जगह पर भूल कर भी ना रखे तुलसी का पौधा होता है अशुप प्रभाव तुलसी का पौधा लगभग हर घर में पाया जाता है तुलसी का पौधा बुद्ध का प्रतिनिधित्व करता है जो भगवान कृष्ण का एक स्वरूप माना गया है कई घरों में तुलसी की पूझा भी की जाती है लेकिन अगर तुलसी सही जगह ना रखी जाए तो ये अशुप फल भी देती है आचार्य कमल नंगलाल से जानते हैं कि वास्तु के अनुसार तुलसी का पौधा कहा नहीं रखना चाहिए चोटा घर होने, बालकने ना होने या फिर अच्छी दूप के लिए कई लोग तुलसी का पौधा अपने चटों पर रखते हैं वास्तु के अनुसार तुलसी का पौधा चट पर रखने से दोश लगता है अपनी कुंडली में बुध की स्थिती का पता जरूर लगाएं जिन लोगों का बुध धन से संबंध रखता है और वो लोग तुलसी को छट पर रखते हैं तो उन्हें आर्थि खानी गोनी शुरू हो जाती है इसके अलावा कुछ और बातों पर भी ध्यान देने की जरूरत है अगर आपने अपने घर की तुलसी चट पर रखी हुई है तो निश्चित रूप से आपके घर की उत्तरदिशा में चीटिया निकलनी शुरू हो जाएंगी घर की उत्तरदिशा में कहीं न कहीं दरारे पढ़नी भी शुरू हो जाएंगी जिन लोगों के घर पर तुलसी का पौधा होता है वहाँ पर चिलिया या कबूतर अपना घुसला बना लेते हैं इसे बुरे केतु की निशानी माना जाता है जो लोग घर की छट पर तुलसी रखते हैं आमतोर पर उनकी कुंदली में एक दोश मिलता है जिसे प्राकृत दोश कहते हैं प्रकृती से जो रिन या दोश हमें मिलता है उसे प्राकृत दोश कहते हैं और इसका सीधा संबंध बुद से होता है जिसका बुद्ध खराब वो उसका पता घर की उत्तर दिशा से चलता है ऐसे में अगर घर की तुलसी को छट पर रख दिया जाए तो बुद्ध की स्थिती और खराब हो जाती है जिसका असर आर्थिक रूप से पढ़ता है बुद्ध बुद्ध के साथ धनका भी ग्रह है बुद्ध को व्यापार का स्वामी माना जाता है इसलिए तुलसी के पौधे को कभी भी छट पर ना रखें तुलसी के पौधे को पूल दिशा में भी नहीं रखना चाहिए इसे आप उत्तर से लेकर इशान दिशा तक में रख सकते हैं तुलसी के पौधे को पश्चिम दिशा की तरफ भी रखा जा सकता है ध्यान देने वाली बात ये है कि दक्षिन पश्चम में और दक्षिन में हमेशा श्यामा तुलसी रखी जाती है श्यामा तुलसी में पत्या बिलकुल हरी और बवी होती है इसे तुलसा जी भी कहते हैं तूलसा जी को दक्षिन दिशा में रखने पर वास्तु दोश ज्यादा होते हैं। अगर आपके पास तूलसी जी को छट पर रखने के सिवाई कोई और जगर नहीं है तो एक विशेश उपाई जरूर करें। तूलसी को कभी भी अकेले ना रखें।